विश्चो के अगलो दावी गरिये को तरिसूल इस्थापना गरिये पछी दांको पांडवे सूर्सिवा मंदीर को धार्मिक महत्तो जणे बढ़े रगये कुछा त्रिसुल राखिये संगे धारपानी स्थीत यो मंदिर धार्मिक परेटक का लागी आकर्षक गनतब्य बनी रहे कुछ 55.5 फीट अगलो यो त्रिसुल को गुलाई 44 इंची छ 778 किलो फलाम, 226 किलो तामा, 205 किलो पितल र 10 किलो कास बाट यो त्रिसुल निर्मिक छ एसमा सुन्ड चादिक को प्रियोग भायपनी एसको मात्रा भने गोप्य राखिये कुछ मंदीर परिस्तरमा, 306 के आकारमा, 108 बर पिपल रोपन सुरू गरिये कुछ अहिले समा करीब 400 बर पिपल रोपी सकीये कुछ अली ठुलू गुरियोजना तयार गरे रहे विशाल योटा बोटिंग सहीत को पोखरी योटा बिशाल योटा धार्मिक कुरे नाम देर धार्मिक योटा पार्क योटा धार्पानी मंदिर देखी सुनकोट मंदिर सम्मा सिमेंट पर्योग नगर रहे गई धुगावाट निर्माड गरिकु शीली सुनकोट मंदिर सम्मा जा 24 मिटर टाडा चा योगन्द त्या ट्रेकिंग मार्ग बनाये रहा हमी त्या समल लगनी रहा विशाल घंटा साइद सुनकोट में युटा मंदिर निर्माण गरनी त्यो अभियान मा हमी जूटे काशओ पांडवेश्वर सिब मंदिर दांग उपत्यका को दक्षणी भाग बबय नदी को किनार मा चूरे परवत को काख मा वस्ति छा द्वापर यूग को अंते मा द्रोपती साइद पांच पांडवरू उत्तरा पंथको यात्रामा जाने क्रमा एस स्थान मा आई सीबा को अर्चना गरे का थिये भन्ने किम्बदन्ति छा यू पांडवर ले इस्थापना गरेको उकता सीबालेंग यही पांडवे सूर अथवा ओईलेको तारपानी मंदीर भीत्रको ड्रहेको सीबालेंग हो एसको अईतियास्षिक्ता देरे पुरानों वन्नी प्रमानित गर्चा चुरे परवत को मनुरम बातावरन जविक बिभीत ताले संपन न हरीयो जंगल ट्रेकिंग का लागी सुनकोट पहाड रा पवित्र बवई नदी एस स्थलका परेटकीय महत्तो का सबल आधार हरु हुन जसका कारण पच्छिलो समय यो सिवा मंदीर रासपास को छेत्रा धेरे को गनतब्बे बनी रहे को छा इस्थानी संबाद दाता संतो सुबेदी का साथ असुकुमार वसनेत रनी राजन खनाल नेपाल टेलिवीजन दांग